अस्सलामुअलैकुम, कैसे हैं आप सब फ्रेंड्स? बहुत अच्छे से और खैरियत से होंगे, उम्मीद करती हूँ मैं आप लोग बहुत ही अच्छे से कुशल मंगल होंगे। और मैं आज आप लोगों के लिए बहुत ही अच्छा सा, बहुत ही टेस्टी सा ये वेनिला एसेंस केक लेके आई हूँ। जी हाँ, इस केक में ना ही जाएगा बटर, ना ही जाएगा ऑयल, बिना ऑयल के और बिना बटर के ये केक बनकर तैयार होगा। जी हाँ, ये बहुत ही सॉफ्ट और बहुत ही स्पंजी केक बनने वाला है। चलिए बनाना स्टार्ट करते हैं। इससे पहले अगर मेरी Video acchi lagi तो लाइक एंड शेयर ज़रूर कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब किए बिना मत जाइएगा। हम्बल रिक्वेस्ट है, प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। और चलिए अब सॉफ्ट सा केक बनाने चलते हैं। अब मैंने ये एक बॉल ले लिया है और इसमें मैंने आधा कप चीनी डाली है। जी हाँ, ये देखिए ये मेजरमेंट कप है, तो मैंने इसमें हाफ कप चीनी डाली है। जी हाँ, हमें ये मोटी वाली ही चीनी चल जाएगी, पीसने की ज़रूरत नहीं है। तो अब हमें इसमें क्या करना है, मैंने एक कप भरकर इसमें दूध डाला है। और दूध को कैसा डालना है, खूब गर्म पकता हुआ दूध चाहिए, यानी कि जब आपका दूध बॉयल हो रहा है तो उसी में से आप निकाल लीजिए और एक कप भरकर इस दूध चीनी में डाल दीजिए और इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। जी हाँ, जिस तरीके से छोटे बच्चों को हम लोग गर्म दूध देते हैं ना चीनी घोल कर, बस उसी तरीके से गर्म दूध होना चाहिए और घोल के अच्छे से घोल लेना चाहिए जिससे ये चीनी पूरी मेल्ट हो जाए। तो अब हमें इसे बहुत अच्छे से मेल्ट करना है। जी हाँ, अब हमने इसे क्या करना है, इसे बहुत ही अच्छे से मेल्ट कर लिया है। अब इसमें जाएगा एक और इंग्रेडिएंट, कौन सा जाएगा? जी हाँ, अब हम बनाने जा रहे हैं केक। तो केक किस चीज़ का बनाने जा रहे हैं? सूजी का, यानी कि रवे का। जी हाँ, हम रवे का केक बनाने हैं। तो रवा मैंने एक कप लिया है, एक कप रवा है और एक कप दूध है और हाफ कप चीनी है। ठीक है, मेजरमेंट ये है, आप अच्छे से ध्यान कर लीजिए। और देखिए सूजी ये बारीक वाली होनी चाहिए, बिल्कुल बारीक जो होती है। अगर बारीक वाली नहीं है तो फिर तो आप ग्राइंडर का इस्तेमाल कीजिए। जी हाँ, तो फिर आप ग्राइंडर में सिर्फ ग्राइंड कर लीजिए और ये बारीक हो जाएगी। तो बारीक वाली ही सूजी हमें लेना है। तो अब इन बारीक वाली सूजी को भी मैं दूध में मिक्स कर लूँगी और मिक्स करने के बाद अच्छे से इसे मिक्स करना है, मेल्ट करना है, यानी कि दूध, चीनी और सूजी को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब मिक्स करने के बाद क्या करना है, दस मिनट के लिए हम इसे रेस्ट रखने करने के लिए रख देंगे। चलिए अब इसे रेस्ट करने के लिए रख दिया। अब मैंने अपना ओटीजी को प्री हीट करने के लिए दस मिनट के लिए प्री हीट कर दिया और सेट करके मैंने इसे ऑन कर लिया है और इसे सेट कर लिया है मैंने वन एटी ग्रेड पे, सेंटीग्रेड पे। तो चलिए अब हम अपना तैयारी और कर लेते हैं। अब ये मैंने एक डिब्बा ले लिया है, इसे मैंने ऑयल से ग्रीस कर लिया है। आपके पास केक टिन हो, कटोरी हो, कटोरा हो, जो भी आपके पास हो उसे आप यूज़ कर लीजिएगा। और यूज़ करने के बाद में इस तरीके से मैं चारों तरफ ऑयल लगा लूँगी। आप चाहें तो बटर पेपर भी लगा सकते हैं, बट मैं बटर पेपर का यूज़ नहीं कर रही हूँ तो मैंने इस तरीके से इसे ऑयल से ग्रीस करा है। अब मैंने इसके ऊपर थोड़ा सा मैदा डस्ट किया है। मैदे को चारों तरफ़ स्प्रिंकल कर लेंगे और स्प्रिंकल करने के बाद में अच्छे से इसे कोट कर लेंगे। तो अब इसे रख देते हैं एक साइड में और अब देखते हैं अपने केक के बैटर को इसका क्या हाल है। चलिए देखते हैं इसे भी। और ये देखिए हमारा बैटर तैयार हो गया है, यानी कि सूजी ने सारे दूध को पी लिया, पीकर मोटी सी गुब्बारे से फूल गई है। जी हाँ ये बिल्कुल फूल गई है, सूजी ने दूध को एब्जॉर्ब कर लिया है, यानी कि बहुत ही अच्छे से फूल गई, दूध को सारा पी लिया है। अब मैं इसे अच्छे से फेंट लूँगी, फेंटने के बाद मैं इसे अच्छा सा स्मूथ सा पेस्ट ऐसा कर लूँगी, क्योंकि ये हमारी सूजी बहुत अब सॉफ्ट हो गई है। तो मैं इसे पाँच मिनट तक इसी तरीके से फेंट लूँगी। और फेंटने के बाद में अब क्या करना है, अब हमें इसमें वेनिला एसेंस का फ्लेवर डालना है। तो मैंने ये वेनिला एसेंस ले लिया है। आपके पास अगर ये ना हो तो आप इलायची का पाउडर भी डाल सकते हैं, इलायची का पाउडर डाल दीजिए। वो भी अगर ना हो तो आप केवड़ा वाटर डाल सकते हैं, केवड़ा एसेंस डालते हैं, आपकी अपनी मर्जी, जो भी आपके पास हो वो आप डाल सकते हैं, नो प्रॉब्लम। आप अपना जो भी फ्लेवर पसंद हो आप वो डाल दीजिए, आप इसे टेंशन मत लीजिए। आपके पास वेनिला नहीं है तो मत डालिए, मेरे पास था तो मैंने डाल दिया है, एक चम्मच भरकर मैंने इसमें वेनिला एसेंस डाला है। तो अब इसे एक बार और अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। अब इसमें एक ख़ास इंग्रेडिएंट जाएगा, जी हाँ, इसमें क्या जाएगा, इनो जाएगा। ये मैंने इनो ले लिया है, इसका एक से ले लिया है और ये लेमन वाला है। जी हाँ, ये ग्रीन वाला ही लेना है आपको, कोको कोला नहीं लेना, कोई और फ्लेवर नहीं लेना, वरना आपका केक का फ्लेवर बदल जाएगा और वो इतना अच्छा फ्लेवर नहीं आएगा। तो मैंने इसे क्या करना, मैंने पूरा से इसमें डाल दिया है। अगर आपके पास इनो ना हो तो आप क्या करेंगे, तो इसका भी हल है ना, एक आप एक चम्मच सोडा लेंगे, यानी कि हाफ टी स्पून सोडा लेंगे, वन टीस्पून आप बेकिंग पाउडर डाल लेंगे और इसे भी डाल के अच्छे से मिक्स कर लेंगे। इसमें कोई भी टेस्ट में या केक बनाने में कोई भी दिक्कत नहीं होगी, आपका एकदम परफेक्ट बनेगा इस तरीके से। तो मैंने इसमें, मेरे पास इनो था तो मैंने इसलिए इनो डाल दिया है और सबसे अच्छा इसका रिजल्ट के लिए ना आप इनो ही डालिए तो ज़्यादा बेहतर रहेगा। तो ये देखिए कितना अच्छा सा फूल गया है, मैंने इनो डाल के बहुत अच्छे से इसे फेंट लिया है। और एक एक बात इसमें और है, इसे जितना भी फूलना है वो बस इसी वक्त फूलेगा इनो डालने के बाद में, क्योंकि ये जब बेक होगा ना तब ये बिल्कुल भी नहीं फूलेगा। ये देखिए मैंने केक टिन में इसमें डाल लिया है और केक टिन का इतना ही साइज़ रहेगा, ये फूल के ऊपर नहीं आएगा। जैसे हम मैदे का बनाते हैं तो वो फूल जाता है, तो ये फूलेगा नहीं। इसे जितना फूलना था ये फूल चुका है। अब मैंने इसे अपने हिसाब से ड्राई फ्रूट डालकर थोड़ा सा डेकोरेट कर दिया है। आपके पास चाहें तो आप टूटी फ्रूटी भी डाल सकते हैं, वरना आप चॉकलेट भी डाल सकते हैं। आपकी अपनी पसंद है, जो आपको अच्छा लगे वो आप डाल दीजिए, क्योंकि केक तो खाना ही है ना, केक तो बहुत ही परफेक्ट और अच्छा बनने ही वाला है। तो मैंने इसे अच्छे से डेकोरेट कर दिया है। अब चलते हैं अपनी ओटीजी की तरफ और इसे अब हम बेक करने के लिए रख देते हैं। जी हाँ, आप चाहें तो इसे पतीले में भी बेक कर सकते हैं। और अब मैंने इसे इसमें रख दिया है और हमने अपने ओटीजी को सेट कर लिया है, यानी कि मैंने 180 सेंटीग्रेड पे मैंने इसे बेक करने के लिए रखा है और मैंने इसे नीचे वाली रॉड में रखा है, नीचे वाली रॉड ऑन करी है और मैंने इसे 25 मिनट के लिए बेकिंग टाइमिंग लगाया है। तो ये इस, इतनी देर में हमारा केक परफेक्ट तैयार हो गया था 25 मिनट में। और आप इसे पतीले में रखेंगे तो ये 30 से 35 मिनट लगेगा, बस इससे ज़्यादा टाइम नहीं लगना है। और ये देखिए 25 मिनट हो गए हैं और हमारा केक बहुत ही अच्छे से बेक हो गया है। अब चलिए मैं आपको दिखाती हूँ ये कितना अच्छा सा बना है, बिल्कुल परफेक्ट बना है। और ये देखिए हमारा केक कितना अच्छा सा तैयार हो गया फ्रेंड, बहुत ही अच्छा सा आया है। इसका कलर भी बहुत ही अच्छा सा आया और बहुत ही स्मूथ सा और बहुत ही परफेक्ट बना है। तो मैंने इसे थोड़ा सा ठंडा कर लिया था। ठंडा करने के बाद मैंने चाकू की सहायता से इस तरीके से थोड़ा सा साइडों से स्क्रैप कर लिया है, जिससे ये आसानी से निकल ही आएगा। मैंने एक प्लेट लगाई है, इसे उल्टा करके फोल्ड करके इसे निकाल लेंगे। केक बहुत ही आसानी से निकल जाएगा। थोड़ा सा हल्का सा टैप कर लेंगे ऊपर से। और ये देखिए हमारा केक बहुत ही अच्छा सा, बहुत ही सॉफ्ट सा तैयार हो गया है, बिल्कुल स्मूथ सा और बहुत ही टेस्टी बनने वाला है, बिल्कुल मुंह में घुल जाने वाला ये केक है। तो मैंने इसे अच्छे से निकाल लिया है और ये देखिए मैं इसे पलट ले रही हूँ और इतना सॉफ्ट बना है, बहुत ही सॉफ्ट बना है केक हमारा। और ये केक हमारा बहुत ही परफेक्ट तैयार हो चुका है। और मैं इसे कट करके दिखा रही हूँ आपको। देखिए ये कट कर कर आपको नज़र आ रहा होगा कितना अच्छा सा इसका टेक्सचर आया है और इतना सॉफ्ट बना है अंदर से। देखिए आपको नज़र आ रहा है कितना सॉफ्ट बना है कि मैं इसे काट रही हूँ, कितनी अच्छे से स्प्रिंग, स्प्रिंग की तरह डाउन हो रहा है। तो ये देखिए मैं आपको काट के दिखा दिया है। अब मैं आपको इसका टेक्सचर देखिए, देखिए इसका जाल देखिए कितना अच्छा सा, कितना सा जालीदार बना है और इतना अच्छा सा केक हमारा तैयार हुआ। देखिए कितना सॉफ्ट बना है। ये देखिए आपको नज़र आ रहा है कितना सॉफ्ट और स्पंजी सा बिल्कुल बना है और बहुत ही टेस्टी केक बना है। आप इसे ट्राई ज़रूर कीजिएगा और हमें फीडबैक ज़रूर दीजिएगा कि आपको ये हमारा केक और हमारी recipe कैसी लगी। अगर हमारी वीडियो आपको ज़रा सी भी अच्छी लगी तो प्लीज़ लाइक एंड शेयर ज़रूर कीजिएगा फैमिली एंड फ्रेंड में। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो हम रिक्वेस्ट है कि प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और सब्सक्राइब किए बिना मत जाइएगा। और अपना बहुत सारा ख्याल रखिए और हमें भी अपनी दुआओं में याद रखिए और, और <laughs> सब्सक्राइब किए बिना मत जाइए। अपना सपोर्ट दीजिए, प्यार दीजिए, अपना बहुत सारा लाइक के साथ। फिर मिलते हैं नेक्स्ट recipe के साथ। अल्लाह हाफिज़।